Chhattisgarh सरकार द्वारा खरीफ फसल में किसानों द्वारा उपज किए गए धान का एक एक दाना सुरक्षित और बेहतर रखरखाव के लिए उपार्जन केंद्रों में बड़े पैमाने पर पक्का चबूतरा का निर्माण किया जा रहा है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के मंशानुसार कबीरधाम ज़िले में चार करोड़ पंद्रह लाख रुपए की लागत से विभिन्न धान संग्रहण केंद्रों में 215 नए चबूतरों का निर्माण काम शुरू हो गया है। ज़िले में 215 नए पक्के चबूतरों का निर्माण होने से आगामी धान खरीदी सीज़न में किसानों द्वारा उपज किए गए धान खराब नहीं होगा और किसानों के उपज को सम्मान भी मिलेगा। कबीरधाम ज़िले के विभिन्न धान संग्रहण केंद्रों में चबूतरा निर्माण का कार्य प्रगतिरत है। चबूतरा बन जाने से धान को वर्षा में भीग कर सड़ने से बचाया जा सकेगा। साथ ही चूहे एवं कीड़े मकोड़ों के प्रकोप से भी धान की रक्षा हो सकेगी। अन्नदाताओं द्वारा विक्रय किए गए सभी धान का समुचित रखरखाव करने के उद्देश्य से कबीरधाम ज़िले के ग्रामीण क्षेत्रों में 215 नग धान चबूतरा निर्माण कार्य महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोज़गार गारंटी योजना एवं चौदहवें वित्त योजना की राशि से स्वीकृत किया गया है। सभी धान चबूतरा को 30 जून तक पूर्ण कराने के निर्देश मैदानी अमलों को दिए गए हैं। यही कारण है कि चबूतरा निर्माण पूरी गति से संचालित किया जा रहा है, जिससे कि इसी मौसम से इसको उपयोग में लाया जा सके। मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला पंचायत कबीरधाम विजय दयाराम के ने बताया कि जनपद पंचायत कवर्धा अंतर्गत बावन नग जनपद पंचायत बोरला अंतर्गत छियालीस नग जनपद पंचायत सहसपुर लोहारा अंतर्गत छप्पन नग एवं जनपद पंचायत पंडरिया अंतर्गत इकसठ नग चबूतरा निर्माण कार्य कराया जा रहा है। इसमें महात्मा गांधी नरेगा योजना एवं चौदहवें वित्त योजना से मिलाकर इस कार्य के लिए कुल चार करोड़ पंद्रह लाख रुपए से अधिक की राशि स्वीकृत किए गए हैं। विजय दयाराम के ने आगे जानकारी देते हुए बताया कि प्रत्येक चबूतरा निर्माण हेतु ग्राम पंचायत को निर्माण एजेंसी बनाया गया है। जनपद पंचायत बोरला के 15 ग्राम पंचायतों में चबूतरा निर्माण का लाभ ग्रामीणों को मिलेगा। इसी तरह जनपद पंचायत कवर्धा के 16 ग्राम पंचायतों में जनपद पंचायत पंडरिया के 21, जनपद पंचायत सलोहारा में 14 ग्राम पंचायत में धान चबूतरा की सुविधा ग्रामीण कृषकों को जल्द ही मिलेगी। इस तरह ज़िले के छियासठ ग्राम पंचायतों में धान चबूतरा बन जाने से धान के रखरखाव में शासन प्रशासन को सुविधा होगी तथा धान को सड़ने एवं खराब होने से बचाया जा सकेगा। ज्ञात हो कि राज्य शासन ने ज़िले को धान संग्रहण केंद्रों में पक्के प्लेटफॉर्म का निर्माण करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही कार्य के लिए स्थलों की सूची राज्य सरकार से ज़िले को मिला है, जिसके आधार पर कार्य हो रहा है। ज़िले के छियासठ धान उपार्जन केंद्रों को चबूतरा बन जाने से सीधे लाभ होगा और धान को रखने की समुचित व्यवस्था केंद्रों को मिल जाएगी। Janta times news के लिए कवर्धा से जीवन साहू की रिपोर्ट।